17 सितंबर को 2 करोर 50 लाख 36,821 वैक्सिनेशन लगाकर ना केवल अपने प्रस्तावित लक्षे को भारत ने हासिल किया बलकि दुनिया भर के लक्षे को भी पीछे छोड़ दिया है ये बात राष्ट्रिय स्वास्ते स्वयम सेवक अभ्यान के उत्तरक्षेत संयोजग डॉक्टर राजीव बिंदल ने कही इस मौके पर डॉक्टर बिंदल ने कोरोना योधाओं को बधाई दी और राश्ट्रिय स्वास्ते स्वयम सेवक अभियान के वारियंटर्स को धन्यवाद दिया राश्ट्रिय स्वास्त्य स्वयम सेवक अभ्यान की शुरुवात 27 जुलाई को भारतिय जनता पार्टी के राश्ट्रिय अध्यक्ष श्री जगत प्रकाश नड़ाजी ने दिल्ली में की थी उन्होंने लक्ष दिया था कि हमें दो लाग गाओं के चार लाग हेल्थ वालेंट्यर बनाने हैं पर मुझे बदाई देनी है अपनी टीम को जिनोंने पूरे देश के अंदर पचास दिन के छोटे से समय के अंदर आठ लाख दस हजार से अधिक हेल्थ वालेंटियर बनाएं पिछले सब्ता राश्ट्री अध्यक्ष जी ने मारणी नरेंद्र भाई मोदी जी के जनम दिन के ऊपर दो क्रोड वैक्सिल लगाने का टार्गेट हेल अध्यक्ष वालेंटियर मिशन को के हमारे कारिकरताओं ने घर घर जाकर के लोगों को मोटीवेट किया और जहां प्रदेशों के स्वास्ते विभाग ने और कोरोना वार्यर्स ने वैक्सिनेशन ड्राइव की हमारे लोगों ने मोटीवेट किया और दुनिया का 17 सितंबर को दो करोड़ पचास लाग से अधिक लोगों का टीका करण अभियान पूरण किया इस परकार ये बहुत बड़ी उपलग्दी हमारे राश्ट्रे स्वास्ट्रेव का भियान की शुरू हुई है आने वाले समय में यह है हेल्थ वालेंटियर मिशन गाउं-गाउं के करेंदर एक हेल्थ के मामले में सेवा का वियान बनकर कि करा होगा ऐसा हमारा विश्वास भी रिपोर्ट सेटी चनल शिम्ला